Hello student, welcome to my YouTube channel जो कि Resham Class IGNOU. ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर एक स्टूडेंट के लिए जो IGNOU का स्टूडेंट है और जो आने वाले एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं। IGNOU में कब और कैसे एग्जामिनेशंस होते हैं, एग्जामिनेशंस के पैटर्न क्या है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो बदल रही हैं और आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। बात करें कन्फ्यूज़न की, तो ये वीडियो आपके कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए है और आपको बिल्कुल सही जानकारी देने के लिए है ताकि आप परेशान ना हो और अपनी परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर पाएँ। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहीं पे आपको सारी अप टू डेट वीडियोस मिलती हैं जो IGNOU के लिए इंपॉर्टेंट है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं आज के वीडियो की। यहाँ पे मैंने कुछ सवाल लिए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है IGNOU एग्ज़ाम की चेंजेस के बारे में। बहुत नए नए बदलाव हो रहे हैं IGNOU एग्जामिनेशंस में, जैसे कि आपने रिसेंटली ही देखा प्रमोशंस हुए, बहुत सारी चीज़ें हुई, रिजल्ट में आपको जो है अर्ली डिक्लेरेशन देखने को मिला। आप बहुत सारी चीज़ें नई नई देख रहे हैं IGNOU में। IGNOU ने बहुत सारे नए प्रोग्राम्स को भी ऐड किया है। IGNOU ऑल ओवर इंडिया में और इंटरनेशनल भी स्टूडेंट्स को एडमिशन्स देता है। IGNOU एक अच्छी यूनिवर्सिटी है, बट यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो नई नई चीज़ें मॉडरेट होती आ रही हैं और नई चीज़ें ऐड कर रहा है IGNOU, ताकि वो स्टूडेंट को और ज़्यादा फैसिलिटीज़ दे पाए। बात करते हैं कि आने वाले एग्जामिनेशंस क्या सभी ऑनलाइन ही होंगे। दिसंबर दो हज़ार बाईस के एग्जामिनेशंस की अपडेट, जून दो हज़ार तेईस बाईस तेईस को जो एग्जामिनेशंस होने वाली है उसके भी अपडेट, IGNOU एंट्रेंस जितनी भी आने वाली एंट्रेंस है उसका अपडेट और उसी के साथ साथ ही बहुत सारे सवाल। तो इस वीडियो में आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी। वैसे मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आप कौन से टर्म एंड एग्जामिनेशंस देना देने जा रहे हैं या फिर आपका सेशन कौन सा है, ये ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। आप कौन सा प्रोग्राम कर रहे हैं ये भी ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको और भी बहुत सारी अपडेट मिल जाएगी। IGNOU के आने वाली सभी परीक्षा ऑनलाइन होगी, ये सवाल हर एक स्टूडेंट का है क्योंकि स्टूडेंट को कन्फ्यूज़न है। IGNOU में कब और कैसी होगी ऑनलाइन परीक्षा, क्या सभी स्टूडेंट देंगे कंप्यूटर और मोबाइल में परीक्षा, क्या सभी छात्र घर बैठे दे पाएंगे परीक्षा, ये सारी अपडेट है। तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आप किस तरीके के एग्जामिनेशंस देना चाहते हैं। क्या आप कंप्यूटर मोबाइल में ऑनलाइन एग्जामिनेशंस देना चाहते हैं या फिर जाके ऑफलाइन? तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आने वाली सभी परीक्षा ऑनलाइन होगी। IGNOU में कुछ परीक्षाएं हैं जो ऑनलाइन होगी। अब कौन सी परीक्षा ऑनलाइन होती है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ। वो वे सारे स्टूडेंट जो ऑनलाइन प्रोग्राम कर रहे हैं, प्रोग्राम कोड आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। IGNOU की तरफ से एग्जामिनेशंस होने वाली है सोलह नौ दो हज़ार बाईस से, यानी सोलह सितंबर दो हज़ार बाईस से परीक्षाएं शुरू होंगी ऑनलाइन, जहाँ पे आपको ऑनलाइन एग्जामिनेशंस देना पड़ेगा। ये टेंटेटिव डेट शीट है ऑनलाइन प्रोग्राम के, ऑनलाइन कोर्सेज के लिए, जिनका एग्जामिनेशंस कंप्यूटर बेस होना होने वाला है और पेन पेपर मोड भी होने वाला है। आपको बता दूं कि जो भी स्टूडेंट ऑनलाइन प्रोग्राम दो हज़ार इक्कीस दिसंबर के स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पे अपना फॉर्म भर लेना है, जो कि दस सितंबर दो हज़ार बाईस तक इनकी लास्ट डेट है डेट है। इन एग्जामिनेशंस की खासियत ये है ना कि एग्जामिनेशंस का जो मोड है ना वो सी बी टी यानी कि computer based test, pen paper test होने वाला है। तो इसीलिए ये वीडियो है। कमेंट सेक्शन में बहुत सारे स्टूडेंट हमसे ये सवाल करते हुए दिखे कि हमारा भी एग्ज़ाम क्या ऑनलाइन ही होगा, हम कैसे करेंगे। तो बा बता दूं, जो भी ऑनलाइन एग्जामिनेशंस होंगे उनके लिए यहाँ इन्फॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी। फ़िलहाल मैं आपको बता देती हूँ, जो ऑनलाइन प्रोग्राम है IGNOU के, वही ऑनलाइन एग्जामिनेशंस दे उन्हीं को ही ऑनलाइन एग्जामिनेशंस देना है। लेकिन उसमें भी आपको एक चॉइस मिलेगी कि आप पेन पेपर मोड में देना चाहते हैं या फिर आप चॉइस बेस्ड देना चाहते हैं। अब यहाँ पे सवाल है कि जो पेन पेपर मोड पे देगा उन्हें तो डिस्क्रिप्टिव पेपर लिखना होगा, और जो कंप्यूटर बेस्ड देगा क्या उन्हें भी डिस्क्रिप्टिव पेपर देना होगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है। कंप्यूटर बेस हो या फिर आप पेन पेपर मोड पे दे, आपको यहाँ पे एम सी क्यू बेस ही क्वेश्चन पेपर मिलेगा और उसी के आपको करना है, यानी ऑप्शंस वाले questions, O M R sheet वाले क्वेश्चंस। I hope so आपको समझ में आ गया होगा। ये सारी चीज़ें आपको देनी होगी, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ और है कि जो सिर्फ एम सी क्यू आपके सर्टिफिकेट और डिप्लोमा प्रोग्राम की होगी, लेकिन जो यू जी पी जी वाले स्टूडेंट हैं ना उनके लिए डिस्क्रिप्टिव में सब्जेक्टिव प्लस एम सी क्यू होंगे। तो आप इस बात को ध्यान में रखते हुए अपने एग्जामिनेशंस के मोड को चुन सकते हैं, ठीक है। एग्जामिनेशंस का मोड एक बार अगर आप चुन ले तो बदलाव नहीं होगा। लेकिन हम बात करें जो हमारे रेगुलर एग्जामिनेशंस हैं, जो IGNOU के अदर कोर्सेज हैं, IGNOU में ऑनलाइन प्रोग्राम भी हो रहे हैं और जो हमारे ओ डी एल मोड के प्रोग्राम हैं वो भी ऑन है। ओ डी एल मोड के प्रोग्राम में आपको कोई भी ऑनलाइन का ऑप्शंस नहीं मिलेगा। जैसे कि रिसेंटली जून दो हज़ार बाईस का टर्म एंड का टर्म एंड का एग्जामिनेशंस हुआ, उसमें आपने देखा कि आपको सेंटर पे जाके एग्जामिनेशंस देना पड़ता है और डिस्क्रिप्टिव पेपर पूरी तरीके से आपको लिख के आना पड़ता है। तो क्या ये जो एग्जामिनेशंस है ऑनलाइन प्रोग्राम के, ये घर बैठे दे सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। आप घर बैठे और मोबाइल में नहीं दे सकते। जो भी ऑनलाइन प्रोग्राम होते हैं उनके लिए भी आपको सेंटर पे जाना पड़ता है। एग्जामिनेशन सेंटर डिसाइड होता है, वहाँ पे आपके जाके आपको बैठना होगा, एग्जामिनेशंस वहीं पे देना होगा। बाकायदा आपको उसके लिए आईडी का आईडी प्रूफ चाहिए और आपको एडमिट कार्ड यानी हॉल टिकट चाहिए। ये सारी प्रूफ लेकर आपको सेंटर पे जाना होगा और वहीं एग्जामिनेशंस देनी होगी। घर में आपको कोई भी एग्जामिनेशंस देने नहीं दिया जाएगा। ये सारी अपडेट थी। आने वाली एंट्रेंस एग्जामिनेशंस की बात करूँ और उसी के साथ जून दो हज़ार तेईस के एग्जामिनेशंस की बात करूं तो सारी एग्जामिनेशंस अब टाइम पे होगी, ऐसा IGNOU ने प्रॉमिस करा है। क्योंकि अब ऐसी कोई भी पेंडेमिक सिचुएशंस नहीं है, तो अब सारी चीज़ें फटाफट से होने वाली हैं। आप अपनी एग्जामिनेशंस की तैयारी कंटिन्यू रखिए। बात करते हैं यहाँ री रजिस्ट्रेशन की।
जो भी स्टूडेंट जुलाई सेशन के हैं वो अपना री रजिस्ट्रेशन ज़रूर करा लें। नौ सितंबर दो हज़ार बाईस आखिरी तारीख है। इसके बाद आप सबके लिए नेक्स्ट ईयर मौका दिया जाएगा आपके जनवरी सेशन के लिए, जो भी student re evaluation sorry re registration करवाएंगे। फिलहाल जुलाई सेशन वाले अपना री रजिस्ट्रेशन करवा ले, अन्यथा अगले वर्ष आपको आपकी परीक्षा में बैठने नहीं दिया जाएगा, फॉर्म भरने नहीं दिया जाएगा। ये सारी अपडेट थी। उम्मीद है आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। अगर आपको आपकी तैयारी में किसी तरीके की दिक्कत हो रही है तो जाके आप बुक्स परचेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है लिंक, वहाँ से जाएंगे तो आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलना तय है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में आपको और अच्छी अपडेट दे सकें। Thank you.